इस अप्राद को जिसने भी कारिद किया है उसको कठोर से कठोर दंड दिया जाएगा मैं और डीन साब मौकने कर है और प्रता से रमाइना किया गया है इस पूरी जमीनी विवाद की जाज कर दियें वी तैम राजस को आरे चौहां तो रिद्वारा नाविद किया गया हुआ उत्तरपदेश के जौनपूर जिले में 16 साल के टाइकॉंडो खिलारी की पुरानी रंजिस के चलते निर्मम हत्या कर दी गई हत्यारों ने उसका सिर्थ तलवार से काट कर अलग कर दिया जारकारी के मताबिक जब बुद्वार सुबर प्राइकॉंडो खिलारी अपने खर के बहार द्रस कर रहा था तब इक पडोसी वक्त तलवार लेकर पहुँच गया जिसे देख खिलारी बचने के लिए भागा तो आरोपी उसके पीछे दोड़ा और तलवार के एक वार से उसका सिर्थ अलग कर दिया वहीं बेटे की चीक सुनकर मा दोड़ती हुई बाहर आई तो बेटे का जमीन पर इस हाल में पड़ा देख बेहोस हो गई दरसल ये दर्दनाक वारदाद जौनपूर जिले के गौराबाश्या पूर्थाना के कबिरुद्दीन पूर गाउं की है जा पुरानी रंजिस और जमीन के विवाद के चलते पड़ोसी ने 16 साल के ताइकॉंडो खिलारी अन्राग यादों की निर्मम हत्या कर दी इस निवम हत्या के बाद पूरे इलाके में हल्कफ मजिया है वही घटना से गुसाई लोग सड़क पर उतराये और जम कर प्रदेशन किया फिलाल इलाके में बढ़ते मामले को देखते हुए कई थानों की फोर्स मौके पर तैनात है जानकारी के मताबिक अन्राग यादों घर का इकलौता बेटा था उसकी 5 पाँच बहने रराजिंटर कॉलेक बें बारवी में पर्ता अनुरौाध में ताइकॉंडो में हाली में नौइडा में हुई ओपन नेशनल में सिल्वर मेडल जीता था इसके अलावा इंडो नेपाल इंटरनेशनल ताइकॉंडो प्लतियोक्ता में कांश पदक भी जीता था ग्रामीडों के मताबिक ग्राम समाच की एक जमीन है उस जमीन को लेकर दो पक्षों में 40 साल से विवाग चल रहा है बताय जा रहा है कि सनिवार को ग्राम समाच की जमीन पर उगी घाज को अनवाग चल रहा था तब ही आरोपी रेटायाद दरोगा लालता यादव और उसका बेटा रमेश यादो मौके पर पहुंसते हैं दोनों की अनराव यादो से कहा सुनी हो गए हाला कि उस समय पडोशियों ने किसी तरह मामला सांथ करवा दिया वहीं बुद्वार सबय जब अनराग अपने घर के बाहर ब्रस कर रहा था तम फिर से बाप बेटे पहुंसते है और उन्होंने अनराग को तोड़ा दिया इसके बाद रमेश ने अनराग पर हमला करके उसे मौत के खात उतार दिया वहीं बेटे की चीकुकार सुनकर माद दौरती हुई बाहर आई तो बेटे को मरा देखकर बेहोश हो गए कुछ पलबाद होश आया तो बेटे का सिर सीने से लगा कर रोती रहे फिलार पुलिश ने दोनों आरूपियों रिटार दरोगा और उसके बेटे को गिरफतार कर लिया है इस घतना के बाद पूरे इलाके में हड़कब मत गया गाउं में तनाव बढ़ गया गुसाए ग्रामेर सड़कों पर उतर आए और प्रजेशन करने लगे ऐसे ने गाउं में बढ़ता तनाव देख कई थानों की फोर्स मौके पर तैनाव की गई है करमेश और लालता इन पर्जेश के द्वारा जो जो दिन साथ विवाद था उनके प्रहमला करके उसके हत्या की गई है इसमें विलहाल मैं और डियम साथ मार्के करे और गटा सौब कम गया है और कुछ जो अभी उक्तन को इस में कारित किया है उसको कठोर से कठोर दंड दिया जाएगा साथ ही जो इनको खसाने वाले लोग है उनको भी दंड दिया जाएगा जमीनी विवाद चालिस परसों से अभी जैसा की बता है लगवाद पुराना विवाद है सिमिल कोर्ट में भी है और कहीं में है इस पूरी जमीनी विवाद की जाज के लिए प्रेडियम बित्यम राजस आरे चौहान को देरे द्वारा नालित किया गया है जिस टीटियल जात करके और दोनों सारे चीजों का अवलोपन करके परिच्छन करके इस पर एक सब तीन दिन में आख्या दें